हरिओम फ्रेंड्स, मैं आपका Hari Omm knitting channel में फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम laddu gopal ji के लिए इस तरह की प्यारी सी पोंचू ड्रेस बनाएँगे और ये आप हैंकी से भी बना सकते हैं और इस तरह के अगर आपके पास कट पीस वूल वाले पीस पड़े हों तो उसमें से भी बना सकते हैं। तो मैं ये आपको इसमें से बनाना बताऊंगी। तो चलिए आज हम इस तरह की ड्रेस को बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ड्रेस को बनाना बहुत ही इजी है। अगर आपको हमारी ये ड्रेस पसंद आती है laddu gopal ji की तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं वीडियो बनाना। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने जो ये कट पीस लिया हुआ है, एक हैंकी जितना ही पीस है। ये देखिए नाइन बाई नाइन इंच के हमारे मैक्सिमम जो लंबाई चौड़ाई होती है हैंकी की इतनी ही होती है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। और जो मैं अब ड्रेस बना रही हूँ वो मैं पाँच नंबर के laddu gopal के लिए बना रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर हमने साढ़े चार इंच इस तरह से पूरी ये वाली हम लेंथ ले लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये देखिए यहाँ मैं साढ़े चार इंच पर इसको सीधा एक कट लगा दूँगी। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें आप इसमें पजामी भी बना सकते हैं इसी हैंकी में। पाँच नंबर की ड्रेस इसमें बहुत इजी से बन जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम क्या करेंगे, इसको हम इस तरह से फोल्ड कर कर कट करेंगे। तो ये हमारा दोनों तरफ से ही ये देखिए साढ़े चार बाय साढ़े चार इंच का हो जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए इसको हम यहाँ से भी कट कर लेंगे इस तरह से। ठीक है, और एक हमने इस साइड से कट करना है। तो यहाँ पर हम ये देखिए यहाँ से डेढ़ इंच का इस तरफ से ऐसे तिरछा कट कर लेंगे। ये देखिए डेढ़ इंच का से मैंने थोड़ा सा कम किया है, एक वन इंच के करीब कट कर लिया है। थोड़ा सा हम फोल्ड करेंगे। ये देखिए ये हमारा वन इंच से एक दो पॉइंट आ गया है। ठीक है, इस तरह से हम छोटा सा एक कट कर लेंगे। और इस कट करने के बाद अब हम इसको इस तरह से सिलाई लगाकर इसे फोल्ड कर लेते हैं। सॉरी, इसे नहीं लगाएंगे, इसमें हम कैप बनाकर लगाएंगे। और जो हमारा ये दूसरे वाला पीस होगा उसको हमने क्या करना है, ये देखिए इस तरह से फोल्ड करके इसके तीनों तरफ यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए मैं सिलाई लगाकर आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसकी इस तरह से सिलाई लगा ली है। और अब हमने ये वाली साइड वाली एजिस को इस तरह से फोल्ड कर लेना है। अगर आपका हैंकी होगा तो यहाँ पर पीको की होती है तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके पास इस तरह से कपड़ा है तो उसको आप इस तरह से दोनों तरफ से फोल्ड कर लें। और इसी तरह से हम इसके ये वाले साइड वाले इस तरफ के एजिस को इस तरह से सिलाई लगाकर फोल्ड कर लेंगे। तो चलिए मैं इन दोनों को फोल्ड कर लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों पीसों में मैंने इस तरफ से और इस तरफ से सिलाई लगा ली है।
और अब हम इसमें कैप लगाएँगे इस पीस में। तो ये देखिए जो हमारा बाकी का बचा हुआ पीस होगा वो कुछ इस तरह से बच जाएगा, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, ये देखिए सवा दो इंच के करीब हम इस तरह से एक पीस कट कर लेंगे इस तरह से, ठीक है फ्रेंड्स। अब इसकी हम कैप बना लेंगे और जो ये हमारा पीस बचेगा इसमें से आप नेपी बना सकते हो। तो ये देखिए हमारा पीस लगभग सात इंच के करीब बच जाएगा। तो इसकी आप इसकी आप निक्कर भी बना सकते हो और पूरी आपकी पूरी लेग्स की इस तरह से पूरी पजामी भी बन जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। पजामी बनाने का वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, क्योंकि मैंने पजामी बनाना आपको पहले अपनी इसी तरह की एक ड्रेस बनाई है, उसमें बनाना बताया हुआ है, आप वहाँ जाकर चेक कर लीजिएगा। तो चलिए अब मैं इसका आपको कैप लगाना बताती हूँ। तो ये देखिए ये पीस हमने कट कर लिया। अब इस पीस को हम एक तरफ से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे, ठीक है। सिलाई लगाने के बाद इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे, यहाँ पर लगाएँगे ऊपर वाली साइड में इस तरफ से, जहाँ से हमने फोल्ड किया ना वहाँ से इस तरफ से सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए मैं इतना कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने इस तरफ सिलाई लगा ली है और ये थोड़ा सा हमारा एक्स्ट्रा हो गया है तो इसे मैं कट कर लूँगी। ऐसा कोई नहीं है कि हमारा नहीं आएगा, थोड़ा सा इसको मशीन में चलाते हैं ना तो इस तरह से हो जाता है, ठीक है। इस तरह से अब कट करने के बाद अब हम इसको सीधा कर लेंगे और जो हमारी ये कटिंग वाली साइड है उसमें हम इस तरह से इसको रखेंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स कैप लगाने के बाद हमारा पीस कुछ इस तरह से दिखाई देगा। और देखिए फ्रेंड्स ये जो हमारा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पार्ट है ना इसको हम कट कर लेंगे, ठीक है। पट कट करने के बाद अब हमने ये दूसरा पीस लेना है जिसको मैंने इस तरह से फोल्ड कर लिया है, उसको मैं इस तरह से उल्टा रख लूँगी इसके ऊपर, ठीक है। ये देखिए अब हम ये वाली साइड को यहाँ से सिलाई लगाएंगे और ये देखिए जो हमारी ये दूसरी साइड है उसको हम यहाँ पर रखकर सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए मैं इतना कर लेती हूँ फिर दिखा। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरफ मैंने दोनों साइड सिलाई लगा ली है, ठीक है। और अब हम इसको सीधा कर लेंगे इस तरह से। और ये देखिए हमारी ये ड्रेस बनकर रेडी हो गई है और पजामी आप दूसरे लिंक में देख सकते हैं। तो चलिए मैं इसको आपको laddu gopal ji को पहना कर भी दिखा देती हूँ कि ये ड्रेस पहनी हुई कैसी लगती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने laddu gopal ji को इनर सूट पहनाया हुआ है। अगर आपको इनर सूट बनाने की वीडियो का लिंक भी चाहिए तो उसे भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बनाना बताया है इस, और इसकी देखिए मैंने ये पजामी भी बनाई हुई है, ठीक है। तो चलिए अब हम ये आपको पोंचू पहना कर दिखा देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स पोंचू कितना प्यारा लग रहा है और ठंड में आप इस तरह की ड्रेसेस kanha ji को बनाकर पहना सकते हैं। I hope कि आपको ये laddu gopal ji की ड्रेस ज़रूर पसंद आई होगी। Thank you for watching. Radhe Krishna.